नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। और आज के इस वीडियो में मैं NIOS से डीएलएड करने वाले शिक्षकों के लिए एक बड़ी खबर लेकर आई हूँ, जो है कि अगर वो परीक्षा में नकल करते धरे गए तो उनकी नौकरी भी जा सकती है। ये आज के हिंदुस्तान पेपर का न्यूज़ है। आइए देखते हैं इसको कि परीक्षा में नकल करते धरे गए गुरुजी तो होंगे बर्खास्त। आइए न्यूज़ को देखते हैं पहले। डीएलएड परीक्षा में नकल करते धरे गए गुरुजी की नौकरी खत्म कर दी जाएगी। अगर डीएलएड परीक्षा में शिक्षक चोरी करते पकड़े गए, नकल करते पकड़े गए तो उनकी नौकरी खत्म कर दी जाएगी। परीक्षा में चीट पुर्जा के साथ पकड़े गए शिक्षकों को बर्खास्त करने का आदेश दिया गया है। 31 मई से 21 केंद्रों पर होने वाली परीक्षा को लेकर मंगलवार को डीएम सुहैल खान ने सभी केंद्र अधीक्षक को सख्त निर्देश जारी किया है। सरकारी और प्राइवेट स्कूलों के अनट्रेंड शिक्षकों के लिए डीएलएड कोर्स कराया जा रहा है। जिले में चौदह हजार शिक्षक इस परीक्षा में शामिल हो रहे हैं। डीएम ने कदाचार मुक्त परीक्षा को लेकर शिक्षा विभाग और प्रशासनिक अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक की है। सख्त निर्देश दिया है कि किसी केंद्र पर कदाचार की सूचना मिले तो केंद्राधीक्षक पर प्राथमिकी दर्ज कराई जाएगी। डीओ डीईओ ललन प्रसाद सिंह ने कहा कि परीक्षा पूरी तरह पारदर्शी हो, इसके लिए वीक्षण कार्य शिक्षक नहीं करेंगे। शिक्षकों की जांच का जिम्मा ममता कार्यकर्ता और आंगनबाड़ी सेविकाओं को दी जा रही है। बैठक में डीएम ने परीक्षा केंद्रों पर प्रवेश के समय शिक्षकों की गहन जांच करने का आदेश दिया है। ये मुजफ्फरपुर के हिंदुस्तान पेपर का न्यूज है। रहेगी सख्ती, ममता व आंगनबाड़ी सेविका को शिक्षकों की जांच का जिम्मा। केंद्रों के पास माइक्रोफोन, ध्वनि विस्तारक यंत्र पर प्रतिबंध। 31 मई 1 व 2 जून को होगी परीक्षा, चौदह हजार शिक्षक होंगे शामिल। सभी 21 केंद्रों पर धारा 144 को किया गया लागू। और मुजफ्फरपुर में कौन-कौन सा परीक्षा केंद्र बनाया गया है उसको हम लोग देखते हैं। उस पर धारा 144 को लागू किया गया। शहर के 21 परीक्षा केंद्रों पर डीएलएड की परीक्षा होगी। एसडीओ पूर्वी के केंद्रों पर धारा 144 लागू कर दी गई है। परीक्षा के दिन इन केंद्रों के आसपास निषेधाज्ञा लागू रहेगी। Abeda high school, Mukherjee seminary, BB collegiate, जिला स्कूल, डीएन हाई स्कूल, मारवाड़ी उच्च विद्यालय, Narayan education point, Bihar Vidya Vihar, Dolphin public school, Resonance international school, DAV public school, SRT school, LP Shahi college, monastic English school, Sant Joseph senior secondary school, Shanti Niketan आवासीय विद्यालय, बालिका उच्च विद्यालय Juran Chhapra, Holy Mission senior secondary school, Asian public school, DAV public school Malighat व चैपमैन बालिका उच्च विद्यालय परीक्षा केंद्र है। आगे के वीडियो में मैं N I O S D El Ed से संबंधित और भी न्यूज़ आपको देती रहूँगी। इसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल आइकॉन को प्रेस कर ले और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो इसको लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।